आज हम आटे का बिना तेल वाला बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाएँगे। इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है और थोड़े ही आटा में ढेर सारा नाश्ता बनेगा। ये बहुत ही बढ़िया बिना तेल वाला नाश्ता है। अगर आप तेल खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप इसको ज़रूर बनाएँ।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएँगे। इस बर्तन में हम एक कप चावल का आटा डालेंगे। इसके बाद आधा कप गेहूं का आटा डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक को आटे में अच्छे से मिलाएँगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूँथेंगे। जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा गूँथते हैं उतना मुलायम इसको भी गूँथ कर तैयार करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगे जिससे आटा गीला न हो। थोड़े थोड़े पानी डालकर इस तरह से आटे को लपेटते जाएँगे। इतना नरम आटा गूँथ कर हमने तैयार किया है। अब आटे को हम 10 मिनट के लिए ढक कर रखेंगे। जब तक आटा सेट हो रहा है तब तक के लिए हम भरावन तैयार करेंगे। भरावन के लिए हमने यहाँ पर एक कप चने की दाल लिया है। दाल को हमने पाँच घंटे के लिए भिगो कर रखा था। आप देख सकते हैं दाल अच्छी तरह से फूला हुआ है। पूरे दाल को हम जार में डालेंगे। ज़्यादा नहीं, दो बड़े चम्मच पानी डालकर दाल को पीस लेते हैं। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि बहुत गीला नहीं करना है, सूखा ही पीसना है। आप देख सकते हैं दाल को हमने इस तरह से पीस लिया है। अब इसको हम एक बर्तन में निकालेंगे। अब दाल में हम कुछ मसाले डालेंगे। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हींग डालेंगे। हींग डालने से बहुत बढ़िया टेस्ट बनेगा और हींग फायदेमंद भी होता है। यहाँ पर हमने एक बड़े चम्मच लहसुन, जीरा, हरी मिर्च को पीस कर लिया है, इसको हम डालेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। अब सारे चीज़ों को दाल में अच्छे से मिलाएंगे जिससे नमक मसाला अच्छे से मिल जाए। सारे चीज़ों को मिलाकर दाल हमने तैयार कर लिया है। नाश्ते के लिए दाल तैयार है, इसको हम साइड में रखेंगे। अब आटे को देख लेते हैं। दस मिनट के बाद हम आटे को देख लेते हैं। यहाँ पर आटा अच्छे से फूलकर सेट हो चुका है। अब इसमें से एक बड़े साइज का लोई निकालेंगे। इसको बोर्ड पर मसलते हुए चपटा करेंगे और फिर चपटा करने के बाद इसको हम बेलेंगे। तो पहले इसको हम सूखे आटे में लपेटेंगे जिससे बेलते समय चिपके ना। जिस तरह से हम रोटी बेलते हैं उसी तरह से इसको बेलेंगे, लेकिन रोटी से थोड़ा मोटा बेलेंगे।
थोड़ा से बोर्ड पर सूखा आटा लगा देते हैं ताकि बेलने में आसानी हो, चिपके ना। रोटी के आकार में इसको हमने बेल लिया है, लेकिन आप देख सकते हैं थोड़ा हमने इसको मोटा बेला है, क्योंकि इसका हम नाश्ता बनाएंगे तो मोटा रहेगा तभी अच्छा लगेगा। अब इसके ऊपर से पीसे हुए दाल को लगाएंगे। हल्का सा किनारा छोड़कर पूरे रोटी बराबर दाल लगा देते हैं। जो दाल हम लगा रहे हैं इससे नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा, क्योंकि ये चटपटा दाल है तो खाने में नाश्ता बहुत ही बढ़िया लगेगा। पूरा रोटी बराबर दाल को हमने लगा दिया है। अब इसको मोड़ कर रोल करेंगे और मोड़ने के बाद जो किनारा है इसको हम चिपका देते हैं। इसका दोनों किनारा भी बंद करेंगे तो इस तरह से मोड़ कर चिपका देते हैं ताकि दाल बाहर ना निकले। इस तरह का पहला रोल हमने बना लिया है। जो आटा बचा है इसी तरह से उसको बनाएंगे। इतने आटे में जितना रोल बन जाए उतना हम बना लेते हैं। पूरे आटे का रोल हमने बना लिया है। उतने आटे में हमने इतना रोल बनाया है, छोटा बड़ा तीन से चार रोल बना लिया है। यहाँ पर हमने जाली वाला प्लेट लिया है, इस पर हम तेल लगाएंगे। अब इसको हम पकाएंगे। चलते हैं गैस तरफ। कढ़ाई में हम आधा लीटर पानी को डालेंगे। एक टुकड़ा हम इसी में नींबू को डालेंगे। नींबू डालने से कढ़ाई में पानी का दाग नहीं लगेगा, कढ़ाई ऐसे चमकता रहेगा। एक स्टैंड को डालेंगे। अब इसके ऊपर ढक्कन लगाकर छोड़ देते हैं पानी को गर्म होने के लिए। पानी गर्म होने के बाद जिस प्लेट में हमने तेल लगाया था इस प्लेट को हम स्टैंड पर रखेंगे। अब प्लेट के ऊपर हम सभी रोल को रखेंगे। एक बार में सभी रोल आ जाएंगे तो पूरे रोल को रखेंगे। अब कढ़ाई के ऊपर ढक्कन लगाएंगे और इसको पंद्रह से बीस मिनट तक मीडियम आंच पर पकाएंगे। लगभग बीस मिनट के बाद ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। आप देख सकते हैं बीस मिनट के बाद ये फूल कर बड़ा बड़ा हो गया है और ऊपर से काफ़ी टाइट भी हो गया है, यानी कि ये पक चुका है। अब प्लेट को हम बाहर निकाल कर रख देते हैं ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसको हम छोटे-छोटे पीस में काटेंगे। यहाँ पर सभी रोल ठंडे हो चुके हैं तो इसको हम छोटे-छोटे पीस में काटेंगे। एक ही साइज का पूरा रोल हम काटेंगे। इसको आप अपने हिसाब से छोटे बड़े पीस में काट सकते हैं। बहुत ही बढ़िया मुलायम नाश्ता बना है और काटने के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। डेढ़ cup आटे में ढेर सारा नाश्ता हमने बनाया है। काटने के बाद इतने सारे पीस निकले हैं। इसके अंदर दाल की फीलिंग बढ़िया हुई है। अगर आपको तेल नहीं पसंद है तो आप इसको चटनी के साथ या फिर सब्जी के साथ ऐसे ही खा सकते हैं। लेकिन अभी इसको हम और टेस्टी बनाएंगे तो उसके लिए फिर से चलते हैं गैस की तरफ।
अब पैन में हम एक बड़े चम्मच तेल डालकर गरम करेंगे। तेल गरम होने के बाद अब इसमें एक छोटी चम्मच राई डालकर चटकाएंगे। पहले राई को अच्छे से चटका लेते हैं ताकि राई में कच्चापन न रहे। राई भूनने के बाद इसी में थोड़ा सा करी पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च को डालेंगे। करी पत्ता को भी हल्का से भूनेंगे। अब इसमें हम पूरे नाश्ते को डालकर सेकेंगे। ज़्यादा नहीं, चार से पाँच मिनट तक चलाते हुए सेक लेते हैं ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाए। सेकने से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। तो आप चाहें तो बिना सेके या फिर सेक कर खाएं। सेकने के बाद नाश्ता खाने के लिए तैयार है। अब गैस को हम बंद करेंगे। बहुत ही हेल्दी बढ़िया नाश्ता बना है, खाने में बहुत बढ़िया है। इसे खाने के बाद पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा। वैसे तो आपने गेहूं के आटे से नाश्ता बहुत बनाया होगा, लेकिन एक बार इस तरीके से चावल गेहूं के आटे का नाश्ता ज़रूर बनाएं। इस नाश्ते को आप घर पर जब भी बनाएंगे तो सभी बहुत पसंद करेंगे। चटनी के साथ खाइए या फिर सब्जी के साथ खाइए, बहुत बढ़िया लगता है।